अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स एंड स्टूडेंट्स, आप देख रहे हैं tax dosti videos और Wealth Statement को करेक्टली फिल करना और फाइल करने के videos हम बना रहे हैं। जो प्रीवियस एपिसोड्स हैं या प्रीवियस videos हैं, आपको इस वीडियो के नीचे उसकी प्लेलिस्ट मिल जाएगी। और आज हम बात करेंगे कि अगर आप प्रॉपर्टी इंस्टॉलमेंट पे लेते हैं और वो इंस्टॉलमेंट इंटरेस्ट फ्री होती है तो तब कैसे Wealth Statement में शो करना है, और अगर आप इंटरेस्ट पे कर रहे हैं और आगे जाके पे करेंगे तो कैसे शो करना है। तो हम यहाँ पे iris 2.0 में हैं और पर्सनल यानी Wealth Statement में पर्सनल एसेट्स एंड लाइबिलिटीज़ में। और याद रखें ये सैलरीड पर्सन की रिटर्न है, लेकिन नॉर्मल रिटर्न कोई भी रिटर्न हो, Wealth Statement जिस जिसमें भी फाइल करनी होती है रेजिडेंट पर्सन ने, तो इसी का इसी तरह का स्ट्रक्चर होता है। तो चाहे आप हाउसवाइफ हैं और सिर्फ Wealth Statement file हो रही है, इनकम टैक्स रिटर्न में ज़ीरो इनकम जा रही है, या आप सैलरीड पर्सन हैं या आप सैलरीड भी हैं, मिक्स और बिजनेस भी हैं, जो भी हैं, तो पर्सनल एसेट आपने अगर ख़रीदा है, और यहाँ हम एक एग्जांपल लेंगे, डीएचए में छोटा सा घर अगर हम लेते हैं तो उसकी क्या कॉस्ट आएगी, उसमें इंटरेस्ट का क्या एलिमेंट होगा, उसको यहाँ कैसे शो करना है, और बाकी इंटरेस्ट को यानी प्रॉफिट ऑन डेट को पर्सनल एक्सपेंस में कैसे शो करना है। हम जाते हैं जी, आप ये देख सकते हैं ये ज़मीन डॉट कॉम की वेबसाइट है और इसमें अगर आप टूल्स पर आएँ तो इसमें होम लोन कैलकुलेटर है, ठीक है जी। होम लोन कैलकुलेटर अगर मैं शुरू से स्टार्ट कर लूँ तो बेहतर है, यानी कि मेन होम पेज पर आकर टूल्स में जाएंगे, होम लोन कैलकुलेटर पे क्लिक करेंगे और उसके बाद जो है ये आपको कहेगा कि आपने जिस किस्म की भी प्रॉपर्टी लेनी है उसकी कितनी डाउन पेमेंट करनी है और कितने अरसे के लिए लेनी है, और फिर वो आपको कुछ ऑप्शंस देगा। तो यहाँ एक करोड़ पचास लाख शो है, हम इसको दो करोड़ कर लेते हैं कि डीएचए में तीन मरले का घर दो करोड़ में हम ख़रीद रहे हैं और हम थर्टी परसेंट डाउन पेमेंट कर रहे हैं, साठ लाख रुपए, सिक्स मिलियन, और दो सौ चालीस महीनों में बीस साल में हम वापस करेंगे। तो आज के दिन हमारे पास क्या ऑप्शन है, तो आप एक देख सकते हैं कि मुख्तलिफ ऑप्शंस हैं। हाउस बिल्डिंग फाइनेंस कॉरपोरेशन जो है वो गवर्नमेंट का इदारा है, तो बेसिकली वो इंटरेस्ट आपसे नहीं लेता और आप आपसे जो लोन आपने उससे लिया है यानी बीस मिलियन यानी कि दो करोड़, वो आपसे वापस लेगा। तो पहले वो सिनेरियो देखते हैं जहाँ इंटरेस्ट नहीं है। अब ये कह रहा है कि eighty four thousand eight hundred and thirty seven rupees आपने हर मंथ अपनी किस्त देनी है, आपने डाउन पेमेंट करनी है साठ लाख रुपए, सिक्स मिलियन, और एक कन्वेंशनल लोन है। तो अगर मैं eight four eighty four thousand को दो सौ चालीस महीनों से मल्टीप्लाई करूँ तो ये तकरीबन दो करोड़ यानी ट्वेंटी मिलियन से थोड़ा सा ज़्यादा बनते हैं। तो बेसिकली गवर्नमेंट क्या कर रही है, आपसे डाउन पेमेंट जो है वो गवर्नमेंट का प्रॉफिट हो गया, वो आपसे पहले ले रही है। तो बेसिकली अब आपने गवर्नमेंट को दो करोड़ साठ लाख रुपए वापस करने हैं, ठीक है जी। अब इस दो करोड़ साठ लाख रुपए को कैसे आप शो करेंगे, क्योंकि प्रॉपर्टी की प्राइस तो बेसिकली दो करोड़ है और साठ लाख आपने पेमेंट की है बीस सालों में। अब आप पहले साल में, जिस साल आपने ख़रीदा है उस साल आप आएंगे, इधर एंट्री करेंगे। मैं एंट्री करता हूँ जी डी एच ए, और हम इसको डी एच ए लाहौर कहते हैं ताकि क्लियर हो। और यहाँ हम बात करते हैं कि तीन मरले का घर है, होम हाउस जिसको हम fbr की ज़ुबान में कहते हैं। यहाँ क्या वैल्यू लिखनी है जहाँ ज़ीरो आ रहा है, यहाँ आपने उसकी प्रिंसिपल अमाउंट लिखनी है, यानी कि two one two three four five, ये हो गया बीस लाख और ये हो गया दो करोड़ यानी ट्वेंटी मिलियन। तो ट्वेंटी मिलियन जो है आप यहाँ लिख लेंगे, लेकिन ट्वेंटी मिलियन तो आपने पे किया नहीं है, ट्वेंटी मिलियन तो इसकी प्राइस है, पे आपने कितना किया है। तो सबसे पहले आपने इस साल साठ लाख रुपए पे किए हैं, सॉरी साठ लाख रुपए पे किए हैं यहाँ पे, और ऑब्वियसली ये आपने किसने पे किए हैं eighty four thousand eight thirty seven. तो अगर आप इसको मल्टीप्लाई कर लें बारह से तो तकरीबन एक मिलियन बन जाता है, यानी कि पीछे रह गए आपने हाउस बिल्डिंग को इस साल के बाद कितने पैसे वापस करने हैं। तो हम इधर वापस आते हैं, आपने ये प्राइस यहाँ लिख दी, लेकिन आपने दो करोड़ तो इसी साल पे नहीं किया। और अगर आप इसको सही नहीं एंटर करेंगे, जिस तरह मैं अभी इसके बाद नेक्स्ट स्टेप करने लगा हूँ, तो ज़ाहिर बात है आपकी वो अनरिकनसाइल्ड अमाउंट ज़ीरो नहीं हो सकेगी। ट्रांजैक्शन की इकोनॉमिक सब्सटेंस ये है कि दो करोड़ का आपने आ, लिया है और आपने इस साल जो है द एटी फोर थाउजेंड के हिसाब से बारह किस्तें दे दी हैं, तो अंदाज़तन आपने वन मिलियन पे कर दिया है। तो जब भी Wealth Statement बनती है उसमें जितने भी एसेट्स होते हैं, जिस तरह ये Wealth Statement दो हज़ार तेईस की है, तो ये सारे एसेट्स आपने तीस जून दो हज़ार तेईस के हिसाब से करने, अगर ये चौबीस होती तो तीस जून दो हज़ार चौबीस। तो यहाँ आप आएंगे और एक छोटा सी चीज़ है जो लोग इग्नोर करते हैं, वो है credit non business advance borrowing credit deposit loan mortgage. इसको मॉर्गेज भी कहते हैं, लोन भी कहते हैं। यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, ठीक है जी। तो यहाँ पर इसी तरह आप आएंगे और यहाँ पे लिखेंगे डी एच ए, और उन्होंने जैसे कहा है कि उसका एन टी एन नंबर वगैरह डी एच ए लाहौर वगैरह लिख देंगे, और यहाँ उसका एन टी एन नंबर वगैरह और, और डिटेल्स ऑब्वियसली डॉक्यूमेंटेशन पूरी करेंगे ताकि देखने वाले को पता चले अच्छा कि किससे हुआ है। और याद रखें कि इसमें थोड़ी सी मैं करेक्शन कर लूँ, शुक्र है ये करेक्शन का ऑप्शन अब आ गया है, वरना डिलीट करना पड़ता था। हाउस बिल्डिंग फाइनेंस कॉरपोरेशन से आपने लोन लिया, लोन तो खैर मतलब ख़रीदा तो आपने डी एच ए में तीन मरले का प्लॉट है, लेकिन तो H build house building finance का एन टी एन वगैरह और, और डिटेल्स यहाँ पे एंटर करेंगे। आते हैं यहाँ क्या लिखना है, यहाँ आपने जो है उन्नीस मिलियन लिखना है, ठीक है जी। उन्नीस मिलियन इसलिए क्योंकि एक मिलियन आप पे कर चुके हैं और जब आप इसको कैलकुलेट दबाएंगे तो सिर्फ वन मिलियन रिकन्सिलिएशन के पेज पर आपको जस्टिफाई करना होगा कि वन मिलियन जो है ना आप ने कहाँ से पे किया ड्यूरिंग the year. तो वो आपकी सैलरी इनकम हो सकती है, बिजनेस इनकम हो सकती है, हो सकता है आपके बिहाफ पे किसी और ने पे किया हो, फॉरेन रिमिटेंस आई हो, आपको भाई ने पैसे बाहर से भेजे हो, आपने कोई और प्रॉपर्टी बेची हो तो कैपिटल गेन हुआ हो, जो भी सोर्स ऑफ इनकम इनफ्लोज में रिकन्सिलेशन में डालेंगे डेफिनेटली। लेकिन बी दो करोड़ को जस्टिफाई नहीं करना, सिर्फ दस लाख वन मिलियन को। अब वो जो साठ हज़ार आपने डाउन पेमेंट की है वो एक तरह से इंटरेस्ट है जो आपसे गवर्नमेंट ने एडवांस में ही ले लिया है। मैं बार बार ये दूसरी वाली स्कीम पे जाता हूँ, इसको भी देखेंगे। हाउस बिल्डिंग फाइनेंस कॉरपोरेशन में साठ लाख पे, और यहाँ पर हम आएंगे और पर्सनल एक्सपेंसेस में जाएंगे और ये रेंट, व्हीकल, ट्रेनिंग को छोड़ते हुए यहाँ आपने नोट किया होगा डोनेशन, ज़कात, एन्यूटी के बाद आता है प्रॉफिट ऑन डेट। जब भी आप सूद या इंटरेस्ट पे करते हैं उसको टैक्स लॉ में प्रॉफिट ऑन डेट कहते हैं, और आपने कितना इंटरेस्ट पे किया है तो बेसिकली जो है ना आपने आ, जो है साठ लाख रुपए इंटरेस्ट पे किया, आप यहाँ पर डाल देंगे एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है, साठ लाख रुपए आपका इंटरेस्ट हो गया। और मैं यहाँ पर ये अज्यूम कर रहा हूँ कि हाउस बिल्डिंग आप आपसे जितने पैसे भी ले रहा है वो आपसे प्रिंसिपल अमाउंट ही ले रहा है, बेशक उसमें फोर परसेंट इंटरेस्ट का जिक्र यहाँ उन्होंने किया है। वो फिर यहाँ पे अभी जब मैं आपको एक और एग्जांपल दूंगा जिसमें ज़रा ज़्यादा इंटरेस्ट की अमाउंट आप देखें कि यहाँ की हाउस बिल्डिंग की किस्त एटी फोर थाउजेंड है और घर सहूलत स्कीम की दो लाख दस हज़ार है, तो इसमें डेफिनेटली प्रिंसिपल अमाउंट भी शामिल है जो काइबोर यानी बाईस परसेंट जमा चार छब्बीस परसेंट के हिसाब से ये कैलकुलेशन हुई है या अगस्त दो हज़ार तेईस की बात। तो अब आपने कैसे शो करना है, तो ये तो आपने विदाउट इंटरेस्ट का शो कर दिया, ये आपको आपका एम्प्लॉयर भी हो सकता है इस तरह प्रेजेंट करे, लेकिन जो है आप पर्सनल में बीस लाख डाल देंगे, इधर आपके उन्नीस आ जाएंगे और एक मिलियन का डिफरेंस। अगले साल इसी तरह अगर आपने एक मिलियन और पे कर दिया तो ये अठारह हो जाएगा। इसको अब आप जिसको हम कहते हैं कि चेंज नहीं करेंगे क्योंकि ये ओरिजिनल कॉस्ट। अब जब ये सेल होगा तो ये यहाँ से डिलीट होगा। जल्दी से चलते हैं जी, इंटरेस्ट के साथ क्या करेंगे। इंटरेस्ट में सिंपल है, ये जो आ, ए, एक मंथ की मंथली इंस्टॉलमेंट है, सपोज करें आपको हाउस बिल्डिंग नहीं मिला तो अब आप दो लाख दस हज़ार पे जब लेंगे तो मैंने जब इसको टू हंड्रेड एंड फोर्टी मंथ से मल्टीप्लाई किया तो ये पाँच करोड़ बन गया। तो बेसिकली दो करोड़ तो उन्होंने आपको दिए जिससे आपने डीएचए का घर ले लिया, वो दो करोड़ यहाँ पे शो हो जाएगा इसी तरीके से, ठीक है ना जी। यहाँ पे दो करोड़ शो हो जाएगा। बाकी जो तीन करोड़ है वो आहिस्ता आहिस्ता आपसे लेंगे और उन्होंने आपसे ये साठ लाख भी लिए हैं। तो सपोज़ करें इस साल, पहले साल में आपने प्रिंसिपल अमाउंट जो है वो जो वापस की वो तो इसी लॉजिक से आ जाएगी कि 20 लाख और आपकी प्रिंसिपल अमाउंट जो है वो एक मिलियन आपने पे कर दी। वो जो इंटरेस्ट एडिशनल आप पे कर रहे हैं साठ लाख के अलावा भी, वो उसके लिए आप इस तरह करेंगे कि सपोज़ करें आपने पंद्रह लाख रुपए इस साल इंटरेस्ट पे किया है तो आप उस इंटरेस्ट को वहाँ पे जाएंगे पर्सनल एक्सपेंस में और सिंपली इसको ऐड कर देंगे। आपने साठ के बजाय सेवेंटी सेवेंटी फाइव लैक्स पे किया, ठीक है जी, मैं सेवेंटी फाइव लैक्स कर लेता हूँ, एक दो तीन चार पाँच, ये जी सेवेंटी फाइव लैक्स कैलकुलेट दबाएंगे। तो याद रखिए कि डेफिनेटली आपने ये आ, पे किया है तो आपके पास इसके सोर्सेज भी होने चाहिए, चाहे फॉरेन रेमिटेंस है, चाहे जो है आ, ये आपके अपने पैसे हैं, या ऑलरेडी यहाँ ज़ाहिर बात है बैंक वगैरह में ये इन्वेस्टमेंट वाले खाने में यहाँ बैंक्स आ रहे होते हैं आपके, या सेविंग सर्टिफिकेट्स होते हैं, लोगों ने काफ़ी टाइम से सेविंग्स की होती है, वो आप यहाँ से फिर माइनस करेंगे, जो भी सोर्स बनेगा, Wealth Statement में से पैसे आ रहे हैं या आप कमा के टैक्स रिटर्न में कमा के फिर वो यहाँ पे शो करें। तो I hope कि अब आपको सबको फाइनल क्लैरिटी हो गई है कि कॉस्ट पे बेसिकली शो करना है या बेसिकली फेयर मार्केट वैल्यू पे, यानी बाज़ार में जो है जो एक तरह से प्राइस होती है, कॉस्ट होती है। Immovable property यानी ये घरों की प्लॉट्स का बेसिकली ये है कि टैक्स कटेगा जब आप परचेज़ करेंगे, वो तो fbr वैल्यू पे जो fbr ने उस एरिया की, या अगर fbr वैल्यू नहीं है तो डीसी वैल्यू के हिसाब से वो टैक्स कट जाएगा। लेकिन आपने यहाँ पे डेफिनेटली अपनी सारी हार्ड अर्नड मनी को वाइट कर शो करना है, इसीलिए आपने आ, जो है एक प्रैक्टिस है कि जी कम पे शो करें, नहीं, आपने जो आ, जिस वैल्यू पे इस केस में इंस्टॉलमेंट्स हैं, जिस वैल्यू पे आपने बुक किया है, आप उस वैल्यू पे लिख के उसके अगेंस्ट लाइबिलिटी खड़ी कर दें जो लाजमन आपने पे करनी है। इसके अलावा भी कुछ और चार्जेस वगैरह होते हैं, वो सब पर्सनल एक्सपेंसेस में आएंगे। और इस लाइबिलिटी मतलब इस तरह ये जस्टिफाई करता है कि आउटराइट आपने दो करोड़ नहीं पे किया, आपने सिर्फ दस लाख पे किया। फिर दूसरी तरफ जो है, जो आप इंटरेस्ट, जो आप इंटरेस्ट पे कर रहे हैं, डाउन पेमेंट पे कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं ये उसकी इंटरेस्ट की तरफ जाएंगी, तो आप इस तरीके से एज एन एक्सपेंस माइनस कर सकते हैं। सपोज़ करें कि जो आपने डाउन पेमेंट की है वो आपके कॉन्ट्रैक्ट के मुताबिक, कॉन्ट्रैक्ट के मुताबिक वो प्रिंसिपल अमाउंट है, जिस वजह से आगे चल के आपको लोन कम देना पड़ेगा, इंटरेस्ट कम देना पड़ेगा। तो यहाँ पे फिर अगर आप उस साठ लाख को यहाँ माइनस करेंगे तो ये बेसिकली फोर्टीन जो है मिलियन प्रिंसिपल अमाउंट रह जाएगा। पर्सनल एक्सपेंस में आप सिर्फ फिर यहाँ पे पंद्रह लाख शो करेंगे, ठीक है जी।
तो इस तरीके से लॉजिक आपने समझनी है और कॉन्ट्रैक्ट बताएगा कि कितनी प्रिंसिपल अमाउंट है, कितने इंटरेस्ट अमाउंट है। मैं हूं आपका टैक्स दोस्त और टैक्स होस्ट एंथनी विलियम्स। आप देख रहे हैं tax dosti videos, इस पर आप कमेंट कर सकते हैं। नीचे प्लेलिस्ट भी दी हुई है, मज़ीद videos भी दिए हैं ताकि आप immovable property की taxation है या Wealth Statement की करेक्ट फाइलिंग है या ओवरऑल टैक्स लॉज को समझना नॉन रेजिडेंट और रेजिडेंट सबके लिए ज़रूरी है, ताकि जब वो even non residents wealth statement नहीं भी फाइल करते लेकिन ये सब डॉक्यूमेंटेशन अगर वो इंस्टॉलमेंट पे ले रहे हैं तो वो अपने पास रखेंगे। और इसके बाद जो है आ, हम नेक्स्ट जो है बात करेंगे जब Wealth Statement की, तो मोटर कार, मोटर व्हीकल की बात करेंगे और उसकी इंस्टॉलमेंट की बात करेंगे, उसके लोन लाइबिलिटी की बात करेंगे, ताकि उसमें भी क्लैरिटी हो। जैसे आप लोग सवाल पूछते रहते हैं। आपसे नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होती है। Thank you very much.